Hello friends, welcome back to my channel spiritual love tarot. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, हमारी दुआ है कि आप लोग हमेशा खुश रहें, पॉजिटिविटी को अट्रैक्ट करें, आपकी लाइफ में ढेर सारी खुशियां आए। ठीक है डियर, आज का टॉपिक जो है वो इस बात के ऊपर है, क्या वो कभी आपके दर्द को फील करेंगे? जो दर्द आपके पार्टनर ने आपको दिया है, क्या वो दर्द आपके पार्टनर फील कर पाएंगे? तो आज का टॉपिक जो है इसी बात के ऊपर है कि क्या आपके पार्टनर आपके दर्द को फील कर पाएंगे, क्या आपके पार्टनर आपके दर्द को फील कर पाएंगे जो दर्द उन्होंने आपको दिया है। प्लीज यूनिवर्स डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स के जो पार्टनर है, जो उन्हें छोड़कर चले गए, जो दर्द देकर गए हैं, क्या उस दर्द का एहसास उनको होगा? क्या न्याय होगा मेरे व्यूअर्स के साथ में? प्लीज यूनिवर्स डिवाइन बताएं। डियर, कार्ड्स निकालते हैं और देखने की कोशिश करते हैं। वाओ, पहला कार्ड मेजर अरकाना से चैरियट की एनर्जी निकली है डियर। इस यहाँ पर हमारे पास में किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आई है। नेक्स्ट कार्ड जजमेंट, बहुत अच्छी खुशी हुई मुझे कि जजमेंट आपके साथ में हो रहा है। हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, सच का तो हमेशा बोलबाला होता ही है। देखिएगा कि सच आपके सामने जरूर आएगा, कुछ सच्चाई आपको पता चलेगी और आपके पार्टनर को भी ये सच जानने की बहुत बहुत ज्यादा जरूरत है। एस ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है डियर। यहाँ पर है हमारे पास में knight of wands, knight of wands की भी एनर्जी है डियर। ओके, नेक्स्ट कार्ड जो दिख रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल्स है, थ्री ऑफ सोर्ड्स है। दिल बहुत बुरी तरह से तोड़ा है आपके पार्टनर ने, पर नजर आप पर रख रहे हैं, स्पाई कर रहे हैं आपको, सोचा जा रहा है। The emperor की एनर्जी है, ईगो भी स्टिक, ईगोइस्टिक पर्सन हो सकते हैं, पर यहाँ पर देखिए एट ऑफ सोर्ड्स है आपके पार्टनर की तरफ से, एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, eight eight number, three three number आपके लिए कुछ खास हो सकता है। टेम्परेंस की एनर्जी है, बॉटम की एनर्जी से देख लेते हैं डियर। बॉटम की एनर्जी से अभी यहाँ पर जो चीजें दिखाई दे रही है, नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, नाइन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, हमारे पास में नाइन ऑफ सोर्ड्स है। ओहो, एक सेकेंड, चलिए कोई बात नहीं, अरे कार्ड्स रुकना ही नहीं चाह रहा, चलिए इन्हें यहाँ रख देते हैं, कोई बात नहीं है ना। यहाँ पर हमारे पास में एस ऑफ सोर्ड्स है। ओके, एस ऑफ सोर्ड्स है, टू ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है आपके पार्टनर की आंखों पर। तो ऐसा लग रहा है जैसे कि पट्टियां बंधी हुई है, उन्हें सच दिखा ही नहीं दे रहा है कि क्या करना है। और यहाँ से हमारे पास में एस ऑफ कप्स है और डियर ये पेज ऑफ कप्स की एनर्जी है। ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग को। उससे पहले मैं आपको कुछ साइन बताना चाहूंगी कि यहाँ पर क्या है साइन, कौन से साइन आए हैं यहाँ पर। डियर, यहाँ पर हमारे पास में जो साइन है उसमें जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस है और टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन की एनर्जी दिखाई दे रही है। चलिए बात करी जाए कि आपके पार्टनर, सबसे पहले तो ये जो आप लोगों के पार्टनर का जो हम बात कर रहे हैं कि क्या आपके पार्टनर वो दर्द, वो सिचुएशन फील कर पाएंगे जिस दर्द से आप गुजरे हो, जिस फीलिंग्स को आप फील करते हो, जो दर्द आपके पार्टनर ने आपको दिया है, क्या वो महसूस कर पाएगा? आपके दिल की वो दर्द भरी बातें क्या उसको फील होगी? वही आज का टॉपिक है। सबसे पहले तो नो कांटेक्ट है डियर, और फैसला आपके पार्टनर ने लिया है। मुझे ये दिखाई दे रहा है कि फैसला आपके पार्टनर की तरफ से है, दिल आपका टूटा है डियर, और ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर यहाँ पर धोखा दिखाई दे रहा है, किसी तरह की चीटिंग इन्होंने करी है। थ्री ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन तो है आप दोनों के बीच में, पर धोखा बहुत ज्यादा दिया गया है। टावर मोमेंट यहाँ पर दिखाई दे रहा है दोनों के बीच में। ऐसी सिचुएशन आपके पार्टनर ने खड़ी करी है। हो सकता है कोई थर्ड पार्टी आपके रिश्ते में आ गई है, कोई थर्ड पार्टी की सिचुएशन, टावर मोमेंट आपके जिंदगी में एक ऐसा आया है, ब्रेकअप वाली सिचुएशन दिखाई दे रही है, दिल टूटा है, ठीक है, मन आपका परेशान रहता है, बहुत ज्यादा मन परेशान है। ऐसा लग रहा है कि ध्यान हर पल पार्टनर पर ही जाता है, दिल आपका, आप सो नहीं पाते। अगर आप सच्चाई को अगर देखें तो मेरे व्यूअर्स, आपकी मैं बात करूं तो आप सो नहीं पाते हो, आप रात रात भर जागते हो, रातें आपकी उस इंसान को लेकर सोचती रहती है, रातें आपकी उस इंसान को लेकर कहीं ना कहीं फील करती रहती है, कैसा है, क्या कर रहा होगा मेरे बिना, क्या उसकी जिंदगी हो गई है, क्या उसको मेरा प्यार नजर नहीं आता, ऐसी कैसी पट्टी उसने अपनी आंखों पे बांध ली, ऐसे कैसे उसने अपने दिल को मुझसे मोड़ लिया कि उसको मेरा प्यार नजर नहीं आता, ऐसा कैसे हो सकता है मेरा पार्टनर जो मेरे जज्बातों को नहीं पहचान पा रहा, जो मेरी फीलिंग्स, जो मेरे इमोशंस को बगैर कहे समझ जाता था, आज वो इंसान कैसे मुझसे मुंह मोड़ सकता है। इस बात को सोचकर आज भी आप परेशान रहते हो, इंतजार कर रहे हो आप उस इंसान का। क्यों? क्योंकि आपको लगता है कि मेरी उम्मीद, मेरा विश्वास मेरे पार्टनर को लेकर आएगा। तो आपको तो बहुत उम्मीद है उस इंसान की, नो कांटेक्ट है तो भी आप वेट कर रहे हो, नो कांटेक्ट सिचुएशन में भी आपके जज्बात, आपकी फीलिंग्स, आपके इमोशंस यहाँ पर निकल के आ रहे हैं। ध्यान दे रहे हो, कोशिश यही है कि उसकी कोई खबर मिल जाए। हर बार आपके दिल में एक ही, अ, फीलिंग्स आती है कि यार वो कर क्या रहा होगा, उसके बारे में कोई मुझे कुछ बता दे। इस टैरो में भी आप यही सोचते हो कि यार उसकी फीलिंग्स पता चले, क्या वो मेरे बारे में सोचता है, क्या उसको मेरा दर्द महसूस होता है, क्या वो मेरे को पसंद करता है, क्या वो मेरे पास आएगा, कमिटमेंट देगा। ऐसी अनेक फीलिंग्स, अनेक आपके इमोशंस जो हैं दिल में जागते रहते हैं। दिल में आपके वही चलता रहता है कि आपको करना क्या है, कैसे उस पार्टनर से आप मिल सकते हो, कैसे आपके दिल के जज्बात उसके साथ में जुड़ सकते हैं, कैसे आप उसके दिल के बहुत करीब जा सकते हो। बस यही कोशिश में आप लगे रहते हो, है ना। उसके बारे में कोई खबर मिले, उसके बारे में पता चल जाए। पार्टनर ने पहले भी कई गलतियां करी है, पार्टनर ने पहले भी आपको कई बार गलत ठहराया है, गलतियों पे गलतियां करते चले गए आपके पार्टनर। पार्टनर के पहले भी कहीं ना कहीं रिलेशन रहे हैं, पार्टनर के पहले भी कई, अ, चीजें रही हैं।
देखिए, यहाँ पर यह भी दिख रहा है कि पार्टनर ने पहले भी कई ऐसी गलतियाँ करी है जहाँ पर आपका दिल टूटा है डियर, है ना। आपको दर्द भी दिया है और बहुत ज्यादा गलतियाँ ऐसी करी है कि पार्टनर के पहले भी रिलेशन रहे हैं, पार्टनर का किसी के साथ में कुछ रिश्ता है, क्योंकि जिस तरह की सिचुएशन यहाँ पर निकल के आ रही है मेरे व्यूअर्स, चाहे आप मेल हो या फीमेल हो, पर यह बात ऐसी दिखाई दे रही है कि पार्टनर के, जो भी आपका पार्टनर है उसके पहले भी रिलेशन रहे हैं। हो सकता है उसने एक्सेप्ट भी किया है और कुछ लोगों का हो सकता है एक्सेप्ट नहीं किया, आपको बाहर से पता चला है, लेकिन आप उनसे नहीं बोलना चाहते, उनके दिल को ठेस नहीं पहुंचाना चाहते। आपने ये मान के रखा है कि यार ये मेरे साथ में तो सही है ना, तो ठीक है, वो पास्ट था, अभी की सिचुएशन को लेकर कई लोगों ने इस रिलेशनशिप को निभाया है, लेकिन आज आपका पार्टनर वही गलती दोहरा रहा है, आज आपका पार्टनर वही गलती को बार-बार कर रहा है। आप वो चीज को माफ तो कर चुके हो, गलतियां एक्सेप्ट नहीं करता है ये इंसान, है ना, कि इसने गलत किया है, अपनी गलती को ये मानता नहीं है। ये चीज यहाँ पर दिखाई दे रही है, या मानती नहीं है, गलत होते हुए भी इसने कभी एक्सेप्ट नहीं किया कि इसने गलत किया है। आपको झूठ बोला है, आपको कई बार टॉर्चर किया है, कुछ बातों को लेकर थर्ड पार्टी सिचुएशन क्रिएट करी है, तकलीफें हुई हैं डियर, बहुत ज्यादा तकलीफें दी गई है इस पार्टनर की तरफ से, असहनीय तकलीफों को आपने सहा है। आप सोच कर देखिए कि आप ही के सामने ये इंसान जो है किसी तीसरे पर्सन से बातें करे और आपको ही इग्नोर करे। आप जब इससे फोन मांगो, जब आप इससे कहीं ना कहीं कुछ बातें शेयर करने को बोलो कि यार मुझे अपना व्हाट्सअप दे दो या व्हाट्सअप से कुछ फोन लगाना है, तो ये कोई भी काम के लिए आपको फोन भी नहीं देते थे। ऐसा लग रहा है कि अपने फोन को बहुत हाइड रखना, अपने मैसेज को बहुत हाइड रखना इनकी आदत रही है। आपको बहुत दर्द दिया है। आप हमेशा देखते थे कि ये जो है आपकी चीजों को तो चेक कर लेते थे, आपकी बातों को तो कहीं ना कहीं पढ़ने की कोशिश करते थे, लेकिन अपनी चीजों को हाइड करते थे, अपनी चीजों को छुपा कर रखने वाली इनकी एनर्जी दिखाई दे रही है, है ना। आपने आ, समझौता करके अच्छा टाइम खो बैठे डियर, क्योंकि आपके जीवन में भी कुछ ऐसे अच्छे टाइम थे। हो सकता है कि जब ये इंसान आपके साथ में कनेक्ट हुआ, जब ये इंसान आपके साथ में जुड़ गया, तो आपके जीवन में बहुत ऐसे नए ऑफर आए, बहुत ऐसे नए सिचुएशन क्रिएट हुई कि जहाँ पर आप आगे बढ़ सकते थे, जहाँ पर आपका लक आपका साथ दे रहा था, एक गुड लक आपका वेट कर रहा था, न्यू अपॉर्चुनिटी आपका वेट कर रही थी, न्यू बिगनिंग आपका वेट कर रही थी, पर शायद आपकी बुद्धि पर जो है ना पत्थर पड़ गए थे। आपको ये समझ नहीं आया कि यार ये पार्टनर जो है उसके साथ में आगे का फ्यूचर नहीं है। आपको ऐसा फील तो होता था कि यार ये इंसान जो है ना शायद मुझे कमिटमेंट नहीं दे पाएगा, ये बहुत ज्यादा अलग तरह का किस्म का इंसान है, इसके हाव भाव से भी आपको ऐसा लगता था कि ये शायद रिश्ते को नहीं निभा पाएगा, ये कुछ सिचुएशन को कर नहीं पाएगा। इंट्यूशन आपका कहीं ना कहीं आपको बोल देता था कि वो पार्टनर में बात नहीं है, जैसा आप फील करते हो, जिस तरह का आप डिजर्व करते हो, वो ये बंदे के अंदर जरा सी भी क्वालिटी नहीं है। आपको इसके झूठ बोलने पर बहुत ऐतराज हुआ करता था, तकलीफ होती थी, है ना। आपने सिर्फ अपनी लाइफ को इसके साथ में समझौता करके जीना शुरू कर दिया। प्यार के लिए, अटैचमेंट के लिए आप बहुत हद तक इससे अटैच हो गए, क्योंकि आपका इसके साथ में एक ऐसा अटैचमेंट मुझे दिखाई दे रहा है जो दिल से था, जो एक होता है ना कि आत्मा से आप उसके साथ में कनेक्ट हो चुके थे। आपके सामने कोई कितना भी अच्छा हीरा क्यों ना रख दे, आपको वो पसंद नहीं आ रहा। आपने दिल इस इंसान को दे दिया तो आपका दिल जो है ना इस इंसान की तरफ ही मुझे दिखाई दे रहा है। वो टाइम, वो चीजें आप खो दिए। दिल दिमाग से सोचते तो शायद आप कुछ चीजों को ले पाते। ऐसा दिख रहा है कि दिमाग शांत नहीं है आपका, बहुत बेचैनी आपको होती है। आज भी आप उन चीजों को सोचते हो तो आपके पार्टनर ने जो दर्द दिया है उसके कारण आप सो भी नहीं पाते हो, नींद नहीं आती है, एंजाइटी रहती है। डियर, इस रिश्ते में सबसे ज्यादा नुकसान आप ही का हुआ है। आपके इमोशंस टूटे हैं, आपके अपने छूटे हैं, आपका दिल टूटा है, आपका परिवार टूटा है, आपकी रिस्पेक्ट, आपका जॉब, आपका कैरियर, सब कुछ आपका ही नुकसान हुआ है। बहुत बड़ा नुकसान आपने झेला है सिर्फ अपने सच्चे प्यार को पाने के लिए, सिर्फ अपनी सच्ची चाहत को अपने दिल के करीब रखने के लिए। लेकिन वो सच्ची चाहत, वो सच्चा प्यार तो किसी और को कहीं ना कहीं डेट कर रहा है, किसी और को कहीं ना कहीं घुमा रहा है, किसी और के साथ में आगे बढ़ने के सपने देख रहा है। आप ही का दिया हुआ है और उसी पर ऐश किया जा रहा है। वो चीज यहाँ पर दिख रही है। यह फैसला आपके पार्टनर का था और दिल आपका टूटा है। गलत फैसले इन्होंने लिए हैं, दिल आपका तोड़ते चले गए, गलत चीजें ये करते चले गए, दिल आपका टूटता गया। आप बेकसूर थे डियर, फिर भी आपको सजा भुगतनी पड़ी है ना। बेकसूर को भी सजा भुगतनी पड़ी इस प्यार की कि आपने उसको हद से ज्यादा प्यार किया, उस प्यार की जिसको आपने हद से ज्यादा अपने दिल का टुकड़ा माना। वो चीज मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। आपके पार्टनर बहुत खुश हैं डियर थर्ड पार्टी के साथ में, क्योंकि उनका थर्ड पार्टी की तरफ थोड़ा सा झुकाव दिखाई दे रहा है। लेकिन ये दिख रहा है कि आपकी परवाह नहीं है इस इंसान को। कभी-कभी तो ये ऐसे हरकतें करते हैं, ऐसे हालात खड़े कर देते हैं कि आपको बहुत बुरा लगता है इस इंसान की बातों से, आपको बहुत तकलीफ होती है इस इंसान की चीजों से। आपका मन करता है कि इस इंसान को क्यों मैंने अपनी जिंदगी में जगह दी, क्यों इस इंसान को मैंने नहीं समझा। आपको पार्टनर की एनर्जी मिलती है तब आप बहुत नाराज होते हो, बहुत ज्यादा आप परेशान हो जाते हो। और डियर ये दिखाई दे रहा है कि आपको एहसास होता है कि अभी भी प्यार तो करते हैं ना, तो थोड़ा सा प्यार हो सकता है कि इनके दिल में कोई इमोशंस जाग जाएं, फीलिंग्स जाग जाएं और ये आपकी तरफ आ जाएं। उन चीज़ों को आप सोच रहे हो। मुझे ऐसा लग रहा है कुछ चीज़ें बीच में हैं डियर, और जिसकी वजह से प्रॉब्लम बढ़ गई है आपके रिश्ते में। थर्ड पार्टी है आपके रिश्ते में, थर्ड पार्टी का आपने जो दर्द सहा किसी दूसरे की वजह से, किसी तीसरे इंसान की वजह से जो आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आई है वो बहुत ही दर्दनाक प्रॉब्लम दिख रही है। पार्टनर ने कमिटमेंट बहुत किए आपसे, बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं आपको वादे किए, बहुत सारे प्रॉमिसेस किए, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि धोखाधड़ी हो गई। जो प्रॉमिस उन्होंने किए शायद वो खरे नहीं उतरे, उन प्रॉमिस को पूरा करने में धोखा आपको दिया गया है, ये दिखाई दे रहा है। पार्टनर ने कहा था कि कहीं ना कहीं आपके साथ में रिलेशन को आगे बढ़ाएंगे, आप ही के साथ में वो इस रिश्ते में आना चाहते हैं, आप ही के साथ में रिश्ते को आगे निभाना चाहते हैं। यहाँ पर एफर्ट्स पार्टनर ने डाले थे, लेकिन जैसे जैसे आप क्लोज आते चले गए, जैसे जैसे आप दोनों के रिलेशन बनते चले गए, आपसे मैरिज करने की जब बातें आने लगी तब दूरियां आ गई। तब क्या हो गया, थर्ड पार्टी इन्वॉल्व हो गई। तब थर्ड पार्टी यहाँ पर इन्वॉल्व दिख रही है। तो पार्टनर का झुकाव थर्ड पार्टी की तरफ है, पार्टनर का टेंशन थर्ड पार्टी की तरफ है, पार्टनर जो है थर्ड पार्टी की तरफ अट्रैक्ट हो गए डियर। और सब कुछ ठीक होगा आपके पार्टनर का। मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि इनके रिश्ते भी पक्के हो गए थे कहीं पर, हो सकता है इनके फैमिली मेंबर्स ने कुछ घरेलू लोगों के साथ में होता है ना कि जैसे कि कहीं किसी के रिश्तों में रिश्ते जोड़ दिए थे, तो ये बात भी आपके पार्टनर ने छुपाई थी। जब आपको पता चली तो आपके पार्टनर ने कहा कि अरे मैं सब ठीक कर लूंगा, सिर्फ अभी शादी थोड़ी ना हुआ है, अभी मैं सारी चीजों को सही कर सकता हूँ। पर आगे जाकर चीजें और खराब हो गई, क्योंकि पार्टनर के मन में ही कहीं ना कहीं कुछ गलत बातें थी। पार्टनर आपको ये बताना नहीं चाहते थे कि फैमिली मेंबर्स जो हैं कहीं और कुछ रिश्ते पक्के करा रहे हैं। पार्टनर के अंदर हिम्मत भी नहीं थी और पार्टनर जो है फैमिली की तरफ ही सपोर्ट करना चाह रहे थे। तो कुछ चीजें हुई हैं जिसकी वजह से आपको दर्द मिला है। प्यार आपका जो है वादे कर कर मुकर गया। आप अच्छे खासे एक ऐसे रिलेशन में थे कि आपकी जिंदगी में बहुत सारे अच्छे लोग थे, दोस्त थे जो आपके क्लोज होना चाहते थे, आपको पसंद करते थे, लेकिन आप इस इंसान से बहुत प्यार करते थे, आप इस इंसान के साथ में बहुत खुश थे, इसीलिए आपने इसको कहीं ना कहीं अपनी जिंदगी में एक वो मुकाम दिया, वो एक जगह दी जो किसी को आप आज भी नहीं दे पाए हो। और इस इंसान ने शायद आपके वो इमोशंस, आपके प्यार का गलत फायदा उठाया है, दर्द दिया है। और ये अभी बहुत ज्यादा मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसा दर्द दे के गया है, शायद आप तड़प रहे हो। ठीक नहीं किया इसने कुछ भी, है ना, गलत बातें बोल दी, गलत चीजें इसने कर दी, ठीक कुछ नहीं किया।
पार्टनर के अंदर घमंड बहुत है। मुझे दिखाई दे रहा है कि जो भी पार्टनर है ना, इसके अंदर घमंड बहुत है। आपने अपने आप को पता नहीं बहुत ज्यादा समझदार समझने की इसकी गलती है, बहुत ज्यादा पैसे वाला समझता है या पैसे वाली समझती है, घमंडी बहुत हो सकती है, है ना। थी था पे ध्यान नहीं देना है। इसमें ये चीजें दिखाई दे रही है। घर वालों ने बिगाड़ रखा है आपके पार्टनर को, कुछ चीजों को समझाना चाहिए, कुछ चीजें इनको बोलनी चाहिए, पर घर वाले ही कहीं ना कहीं गलत एडवाइस दे देते हैं। गलत चीजों की तरफ आपके पार्टनर के घर वालों का बड़ा सपोर्ट दिख रहा है। पार्टनर बिगड़े हुए दिख रहे हैं, बार बार आना और, और सॉफ्ट फीलिंग्स दिखाई गई है आपके पार्टनर की तरफ से और धोखे दिए गए हैं और आपके ऊपर इल्जाम लगाना, बस यही काम आपके पार्टनर ने बहुत अच्छे से किया है। आपके इमोशंस का, आपके प्यार का फायदा उठाते हैं और भाग जाते हैं, है ना। ये चीजें आपके पार्टनर की तरफ से मुझे अच्छी खासी दिखाई दे रही है। और इल्जाम आप पे लगा दिया कि अगर तुम अच्छे होते या तुम्हारे अंदर चीजें सही होती तो हम दोनों के बीच में ब्रेकअप नहीं होता, हम दोनों के अंदर ये सिचुएशन क्रिएट नहीं होती कि मुझे तुमसे दूर जाना पड़े। यहाँ पर ये दिख रहा है डियर, और ये दिख रहा है कि जो देखिए इनके दर्द दिल में ना बहुत सारी फीलिंग्स है, इनके दिल में आपको लेकर बहुत सारी चीजें जो हैं अब ऐसे जाग रही है कि इन्होंने बिगाड़ा तो है जिंदगी को, है ना, आपकी जिंदगी बिगाड़ दी, खुद की जिंदगी बिगाड़ दी और किसी और के साथ में खुश रहने की कोशिश कर रहे थे। यहाँ पर तीसरा इंसान दिख रहा है। जो तीसरा इंसान दिखा था उसकी तरफ आपके पार्टनर जो है बहुत ज्यादा अपना एफर्ट लगाने में लग गए थे, उसकी तरफ इनका ध्यान बहुत था। वो चीज मुझे दिखाई दे रही है। आपके रिश्ते में थर्ड पार्टी ने अपनी कहीं ना कहीं जबरदस्ती के, कहते हैं ना, किसी की जिंदगी में घुस जाना, तो इस थर्ड पार्टी ने अपनी नाक घुसेड़ी है आपके रिश्ते में और उसके बाद उनने मैनिपुलेट करके रिश्तों को खराब कर दिया। इस कदर आपका आपके पार्टनर से रिश्ता खराब करा दिया इस थर्ड पार्टी ने कि बुरे से बुरे फंस गए हैं आपके पार्टनर। छोड़ने वाली सिचुएशन इस थर्ड पार्टी ने क्रिएट करा दी है। निकलना बहुत मुश्किल हो रहा है पार्टनर का। यूनिवर्स आपको कुछ साइन दे रहे हैं कि चीजों को आपको समझना होगा। डिवाइन आपको कुछ चीजें बता भी रहे हैं। यहाँ पर यह भी दिखाई दे रहा है कि आपके थॉट्स में बहुत सोच विचार चल रहा है, बहुत सारी फीलिंग्स है, बहुत सारे इमोशंस है आपके कि थर्ड पार्टी के लिए आप सोचते हो, बहुत ज्यादा सोचते हो डियर कि थर्ड पार्टी कैसे निकल सकती है, कैसे पार्टनर की जिंदगी से जा सकती है। थर्ड पार्टी के साथ अच्छा चल रहा है आपके पार्टनर का रिश्ता। आपको ये बात सोचकर बहुत दुख होता है, बहुत अफसोस होता है कि ये वो इंसान है जिसके लिए मैंने अपनी फैमिली, अपने माता पिता को छोड़ दिया और आज ये इंसान मुझे अकेला छोड़ के, मेरे साथ में जाती करके, मेरे साथ में गलत रिलेशन बनाकर किसी और के रिश्ते को निभा रहा है। इस बात पर आपका दिल बहुत ज्यादा टूटा हुआ है, बहुत दर्द में है। रिलेशन को लेकर देखें तो फ्यूचर में चीजें सही होने के चांसेस हैं डियर। रिलेशन को लेकर अगर हम यहाँ पर देखें, कार्ड्स जो बता रहे हैं आपको लेकर, आपके पार्टनर को लेकर, फ्यूचर में जो सिचुएशन है उनके सही होने के चांसेस बहुत दिखाई दे रहे हैं। एक साइकिल है जिसमें चेंज आने वाला है, एक बदलाव यहाँ पर आने वाला है, खुशियां आएंगी डियर। आपको अपनी लाइफ की प्लानिंग जो है करनी पड़ेगी, आपको अपनी चीजों को, अपने लेसन को सीखना होगा और रिश्तों को परखने की एक सही समझ आपके अंदर होना चाहिए। तो वो चीज आपको चाहिए यहाँ पर, मुझे ऐसा लग रहा है। मैं आपसे यही कहूंगी कि अगर हम बात करें तो डियर, क्या वो कभी आपके दर्द को फील करेंगे जो दर्द उसने आपको दिया है? हमारा टॉपिक यही है। तो ये दिख रहा है कि जो दर्द आपको उन्होंने दे दिया है, उस दर्द का अभी आपके पार्टनर को पूरा हंड्रेड परसेंट रिग्रेट है, क्योंकि उसकी जिंदगी में वो बैलेंस नहीं है, उसकी जिंदगी में वो सिचुएशन नहीं है जिस सिचुएशन को उसने आपकी जिंदगी में खड़ा किया था, जिस सिचुएशन को वो आपके लाइफ में लाकर छोड़ गया ना, आज उस चीज के लिए पछता रहा है आपका पार्टनर। आज उस चीज को लेकर दर्द में है आपका पार्टनर, तकलीफ में है, उसको ऐसा लग रहा है कि उसने आपके साथ में जाती करी है। अब आपके पार्टनर के इमोशंस, आपके पार्टनर की फीलिंग्स भी उसी जगह पर जाकर खड़ी हुई है जिस जगह पर आपको रुलाया गया था, जिस जगह पर आपको कहीं ना कहीं गलत ठहराया गया था। जिंदगी में बैलेंस नहीं है, आपके सपोर्ट के बिना चल पाना इनको बहुत मुश्किल हो रहा है। हो सकता है कि आप इनकी जिंदगी का एक ऐसा सपोर्टर थे जो हर बुरी से बुरी सिचुएशन, हर दुख दर्द में इनको सपोर्ट किया करते थे। आज आपके पार्टनर मिस कर रहे हैं, आज आपको लेकर फील कर रहे हैं, तो वो दर्द इसको भी हो रहा है। जिस दर्द से देखिए, क्योंकि ये आपको छोड़कर जिस इंसान के पास गया था या गई थी, इसने सोचा था कि एंजॉय करेगी, कुछ नहीं होगा, खुश रहेगी, लेकिन कहते हैं ना कि चली तो गई है पर वापस आने के सारे दरवाजे बंद हो गए हैं, वापस आने के सारे रास्ते बंद हो गए हैं। आपके साथ में तो शायद आजाद थी, पर वहां पर जाकर पिंजरे में कैद हो गई है, वहां पर जाकर पिंजरे में कैद हो गया है। जिंदगी ऐसी हो गई है कि बर्डन ही बर्डन, जिंदगी ऐसी हो गई है कि हर जगह पर, हर मुकाम पर अपने आगे हाथ ऊपर करके उनको कहीं ना कहीं दुआ मांगनी पड़ रही है अपने लिए कि कोई तो मेरे साथ में न्याय कर दे, कहीं से तो कुछ मेरा न्याय हो जाए। तो बस आपके पार्टनर के हालात बुरे दिखाई दे रहे हैं इस थर्ड पार्टी के साथ में, जिसकी तरफ उन्होंने अपने हाथ बढ़ाए थे, जिस थर्ड पार्टी को वो अपना जीवन साथी मान बैठे थे, जिस थर्ड पार्टी के लिए उन्होंने अपने सुखमय जीवन को खराब किया, जिस थर्ड पार्टी के लिए उन्होंने एक ऐसे रिश्ते को ठुकरा दिया जो सालों का था, जिस थर्ड पार्टी के लिए उन्होंने एक ऐसे रिश्ते में दरार लाई जो कहीं ना कहीं यूनिवर्स से जुड़ा हुआ था, डिवाइन से जुड़ा हुआ था, आज उसको उस बात का एहसास हो रहा है, रिग्रेट हो रहा है, दर्द हो रहा है और डियर वो दर्द इनको तकलीफ दे रहा है, वो दर्द इनको हार्ट ब्रोकन वाली एनर्जी में ले जा रहा है। दिन दुगनी रात चौगनी दर्द ही दर्द, दर्द ही दर्द सहना पड़ रहा है। लोग इनको ताने भी दे रहे हैं कि ये किसी रिश्ते को निभा नहीं सकता, ये इंसान प्यार कर ही नहीं सकता, ये इंसान किसी एक का हो ही नहीं सकता। ऐसे ताने इस इंसान को सुनने को मिल रहे हैं। तो ये जो हमारा आज का टॉपिक है कि क्या वो कभी वो दर्द फील करेंगे जो दर्द उसने आपको दिया है, हंड्रेड परसेंट उसको वो दर्द महसूस होगा और आपकी कमी उसको रुलाएगी, आपकी कमी उसको तड़पाएगी, आपकी कमियां उसको कहीं ना कहीं एहसास दिलाएगी कि उसने किस चीज को गलत करा है, कौन सी ऐसी गलत चीजें करी है जिसकी वजह से उसकी जिंदगी तबाह हो चुकी है, जिसकी वजह से उसकी जिंदगी एक तरह से बर्बाद हो चुकी है। ओके डियर, तो डियर एहसास हो गया है, यही बहुत बड़ी बात है। डिवाइन को, यूनिवर्स को थैंक यू लिखिए और देखते हैं कि आगे आपके पार्टनर जो हैं वो एक्शन लेंगे, ठीक है, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके पार्टनर जो हैं अपने आप में स्ट्रेंथ लेंगे। मैं कार्ड लेना चाहूंगी कि आपके पार्टनर का क्या एक्शन होने वाला है, क्या एक्शन होने वाला है आपके पार्टनर का थर्ड पार्टी के चंगुल से निकलने के लिए आपके पार्टनर का क्या एक्शन होने वाला है। प्लीज यूनिवर्स डिवाइन गाइड करें। ओके, आपके पार्टनर के इमोशंस, दो कार्ड आए हैं, आपके पार्टनर के इमोशंस निकल के आ रहे हैं। आपके पार्टनर अपने इमोशंस पर कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, वो अब सारी बाउंड्रीज को क्रॉस करेंगे। बॉटम की एनर्जी बता रही है कि आपके पार्टनर जो हैं अब वो सारी चीजों को कहीं ना कहीं सारे ब्लॉकेजेस को हटाएंगे और अपनी स्ट्रेंथ और पावर को यूज करते हुए अपने इमोशंस को, अपनी फीलिंग्स को सब कुछ आपसे शेयर करेंगे, सब कुछ आपको बताना चाहेंगे। जो दर्द उनको फील हो रहा है, जो दर्द उन्होंने आपको दिया है, उस दर्द की माफी चाहेंगे और अपनी स्ट्रेंथ और पावर से आपके दिए आपके जख्मों को वो कहीं ना कहीं मलहम लगाएंगे। तो वो वाली एनर्जी यहाँ पर दिखाई दे रही है। ओके डियर, तो वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। और डियर व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है हीलिंग प्रोसेस के लिए, रिलेशनशिप हील कराने के लिए, ब्लैक मैजिक रिमूव कराने के लिए आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं।